Hey foodies, welcome back to our channel cooking with Masti. आज cooking with masti के किचन में बनने वाला है डिलीशियस paneer pakora. तो आइए जानते हैं कि paneer pakora बनाने के लिए हमें किन सामग्रियों की ज़रूरत है और आखिर paneer pakora बना कैसे सकते हैं आसान और इजी तरीके से। आइए जानते हैं। तो इसके लिए शुरू करते हैं और साथ में अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें क्योंकि जिससे हमारे द्वारा दी हुई सभी रेसिपियां आप तक जल्दी पहुंचे और आप उसका आनंद ले सकें। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने बेसन ले लिया है। बेसन में अब हम ऐड करेंगे और ये पनीर ले लिया है मैंने। पनीर को जो है 200 ग्राम पनीर है, इसको लंबे लंबे पीस में कट कर लिया है इस तरह से। बेसन में अब हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, हल्दी पाउडर डालेंगे, साथ में इसे धनिया पाउडर डालेंगे, पिसी धनिया है, और एक टेबलस्पून नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वादानुसार डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। साथ में रेड चिली पाउडर डालेंगे। सारी चीज़ों को डाल करके बेसन में अच्छे से हम मिक्स करेंगे। देखिए, आप इसमें चाट मसाला या कुछ और भी हर्ब वगैरह डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके बेसन का घोल बनाएंगे। घोल ध्यान रहे बहुत पतला नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसको फेंटते रहेंगे जिससे इसमें एक भी प्लम ना रह जाए। अगर प्लम रह जाएगा तो घोल और पकौड़े दोनों ही परफेक्ट नहीं रहेंगे, जिससे पकौड़े परफेक्ट और अच्छे बन नहीं पाएंगे। जगह-जगह कहीं पर मोटा घोल आएगा पकौड़े बनाते समय तो कहीं पर पतला, इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालें और इसको अच्छे से फेंटें। देखिए इस तरह से इसको धीमे-धीमे थोड़ा-थोड़ा पानी मिक्स करके फेंटना है। घोल हमारा फिट गया है। इसी तरह से कंसिस्टेंसी ऐसी ही रहनी चाहिए पकौड़े बनाने के लिए। इस तरह से कंसिस्टेंसी रखें। अब पकौड़ों को तलने के लिए गैस पर एक कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में तेल डाल दिया है। तेल हमारा जब तक गर्म हो रहा है तब तक हम पनीर के जो पीस कट किए थे उसमें बेसन का लेप लगा लें। बेसन को अच्छे से चारों तरफ लपेटना है, कहीं से भी पनीर ना दिखे, खाली जगह ना दिखे, इस तरह से। इस तरह से सारे पकौड़ों को हम मतलब पनीर के पीसेस को लपेट लेंगे बेसन में। इधर चेक करने पे पता चल रहा है कि तेल भी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे अपने पनीर के पीसेस जो बेसन के घोल में लपेटे हुए हैं। एक एक करके जितनी आते हैं कढ़ाई में उतने पीसेस डाल देंगे। अब इनको तलेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। देखिए कुछ कुछ पकौड़े ब्राउन होना शुरू हो गए हैं। इनको उलट पलट कर तलते रहेंगे जब तक ये अच्छे से हो ना जाए, गोल्डन ना हो जाए।
ये देखिए, इस कलर के हो जाए जब तक गोल्डन, तब तक तलना है। फिर इसको निकाल लेना है हमको। निकाल लेंगे क्योंकि अगर ज़्यादा देर तक करेंगे तो फिर थोड़ा सा जलने लगेगा। ज़्यादा डार्क कलर का नहीं करना है। इस तरह से हमारे पकौड़े हो गए हैं। अब इनको एक अलग प्लेट में सर्व करेंगे। ऊपर से हम इसमें डालेंगे काला नमक। काला नमक डालेंगे और थोड़ा सा चाट मसाला भी डालेंगे। साथ में ग्रीन चटनी हो आपके पास तो उसके साथ इसको सर्व कर सकते हैं गर्मा गर्म। ऐसे ही और जानकारियों के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे हमारी हर रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे।